Hey student, welcome once again. बच्चों, इस वाले वीडियो में हम लोग Exercise 5.4 का क्वेश्चन नंबर 9 सॉल्व करना सीखेंगे। देखो ये जो हमारा क्वेश्चन है ना, ये सेम टू सेम 5.2 की तरह ही है। 5.2 में अगर जो बच्चा मेरा वीडियो एक वीडियो भी देख लिया होगा तो वो अब हमारे वॉच वाले जब कभी भी क्वेश्चन आएंगे उनको आसानी से सॉल्व कर सकता है। वहाँ पर मैंने बहुत सारे ट्रिक्स आपको बताए थे 5.2, ठीक है। फिर भी दोबारा से क्वेश्चन आ गया है। देखो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि find the angle measure between the hands of the clock in each figure, यानी कि यहाँ पर जो हैंड्स है ना, दो हैंड, एक मिनट वाला एक आवर वाला, उनके बीच में जो एंगल बन रहा है वो कितने डिग्री का है। तो ये सभी चीज़ें मैंने आपको 5.2 में डिटेल में सिखाया है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के All Videos of Chapter 5 में क्लिक करना, तो 5.2 के भी आपको वीडियोज़ मिल जाएंगे, तो आप जरूर देख लेना ताकि आपको ट्रिक्स पता चल जाए। फिर यहाँ पर देखो मैं दोबारा से ट्रिक बता देता हूँ आपको। जब कभी भी हमारे पास यहाँ पर पहला सिंपल सा जो ट्रिक है वो क्या है ना कि 3 आवर्स मिला करके हमारा एक राइट एंगल बनता है, एकदम पहला ट्रिक। यानी कि अगर हमारे पास 3 घंटे हैं टोटल, वहाँ पर तो क्लॉक भी नहीं बना हुआ रहता था, वहाँ पर केवल टाइम दे दिया रहता था कि इतने टाइम से एट ओ क्लॉक से इलेवन ओ क्लॉक तक बताइए कि कितना डिग्री का एंगल बनेगा, है ना। कितने डिग्री का बनेगा ये तो नहीं बोला गया था, बस एंगल का नाम बोला गया था कि राइट एंगल बनेगा कि, है ना, कितने राइट एंगल बनेंगे, इस टाइप से क्वेश्चन था ना। तो मैंने आपको वहाँ पर ट्रिक बताया था कि कभी भी 3 आवर मिला करके एक राइट एंगल बनता है, यानी कि 90 डिग्री का बनता है। जैसे कि 9 से 12 जा रहा है ना, तो 10 11 12, तो यहाँ पर हमारा 9 से जब 12 के बीच में 3 बन रहा है, इसका मतलब जाहिर सी बात है कि एक राइट एंगल बन रहा है। और दूसरा देख करके हमको पता चल जा रहा है कि एक वर्टिकल लाइन है, उसके ऊपर एक हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो इसके बीच में क्या होगा, 90 डिग्री का ही एंगल बनेगा। तो अगर 9 ओ क्लॉक हो रहा है तो जाहिर सी बात है वहाँ पर 90 डिग्री का ही एंगल बनेगा, ठीक है। तो ये हमारा 90 डिग्री, यहाँ पर आप डायरेक्ट लिख दो, इसका आपको मेजरमेंट भी लेने की जरूरत नहीं है, देख करके आपको बता दे रहा हूँ मैं, ठीक है। दूसरे का भी आपको मेजरमेंट लेने की जरूरत नहीं है। बोलोगे सर इसका कैसे नहीं मेजरमेंट लें, तो यहाँ पर दिमाग ये लगाओ आप कि जैसे देखो 3 आवर्स जब हो रहे हैं हमारे पास, है ना, जो हमारी हैंड, ये वाली जो हैंड है वो क्या हो रही है, 3 टाइम्स आगे बढ़ जा रही है, 3 नंबर्स आगे बढ़ जा रही है, तो 90 डिग्री हो रहा है। तो यहाँ पर जो हैंड है वो कितना आगे बढ़ा है, केवल 1 हैंड आगे बढ़ा है। जैसे यहाँ पर 12 में था, 12 से 1 में गया है, तो जब 3 में 90 हो रहा था तो 1 में कितना होगा वो दिमाग लगाओ। तो ये जानने के लिए आप कुछ मत करो, 90 को डिवाइड दो 3 से, समझ में आ रहा है बात ना, क्योंकि 3 में 90 है तो इसमें हमको 1 का पता चल जाएगा। तो 1 हो जाएगा हमारा 3 3 ज़ा 9 और ये 0 का 0, यानी कि 30 डिग्री। कभी भी अगर हमारे पास कोई भी अगर कांटा है, ठीक है, आवर हैंड हो मिनट हैंड हो, अगर वो एक नंबर आगे बढ़ा हुआ है तो वहाँ पर 30 डिग्री का एंगल बनाएगा। उसी तरीके से अगर ये 2 में रहता ना तो 30 और 30 कितना होता है, 60 बना लेता। अगर ये 3 में चल जाता तो 30 30 और 30 90 बना लेता। अगर यही हमारा 4 ओ क्लॉक होते रहता अभी तो 30 है ना, 4 टाइम इसको प्लस कर दो आप, 34 जो कितना होता है हमारा, 3 4 जो 12, तो 34 जो हो जाएगा 120। उसी तरीके से अगर 5 में रहता तो 30 का 5 से मल्टीप्लाई कर दो तो 150 डिग्री का एंगल बन गया। तो बस आपको एक छोटा सा ट्रिक पता चल जाए, उसके बाद आपको नंबर को अगर घुमा कर भी दे देना एग्जाम में, यानी कि यहाँ पर तो अभी 1 ओ क्लॉक हो रहा है, अगर एग्जाम में आपको, आपको 8 ओ क्लॉक का भी दे दे तो भी आपको पता चल जाएगा कितने डिग्री का एंगल बनाएगा। हाँ, ये ध्यान रखना कि वो बाहर से मैंने आपको बताया, आप अंदर से मेजरमेंट ले लेना। यहाँ देखना कि 1 2 3 4 नंबर्स हैं तो 30 का हमारे अंदर में कितने डिग्री का एंगल बनेगा, तो 4 3 4 हमारे कितना होता है 180, सॉरी 3 4 जब 1 बोल रहा हूँ, 120 होता है, 34 जा, तो अगर एट ओ क्लॉक होते रहेगा तो 120 डिग्री का एंगल बनेगा अंदर में, और बाहर में वो 60 डिग्री का, सॉरी 60 बोल रहा हूँ, कितने डिग्री का हो जाएगा बाहर में हमारा, 360 से माइनस कर लेना 120, तो आपको पता चल जाएगा 240 डिग्री का बनेगा बाहर से, ठीक है। तो उतना कंफ्यूज मत हो, अभी सिंपल सा क्वेश्चन है हमारे पास, ये 90 डिग्री का हो गया, एक नंबर आगे बढ़ा यानी कि यहाँ पर हमारा जो होगा 30 डिग्री का एंगल बनेगा, ये भी आपका दिमाग में क्लियर हो गया। तो इसमें डायरेक्ट आप लिख लो 30 डिग्री। और अगर स्ट्रेट लाइन में एंगल है, जैसे सिक्स ओ क्लॉक हो रहा है, है ना, या फिर मान लो कि हमारा ट्वेल्व ओ क्लॉक, ट्वेल्व तो नहीं, ट्वेल्व थर्टी हो रहा होगा मान लो, या फिर थ्री ओ क्लॉक है ना, और फोर्टी फाइव मिनट्स होगा, यानी कि जब सीधी लाइन पर जब एंगल बनेंगे कभी भी, तो सीधी लाइन पर एंगल जो होता है हमारा स्ट्रेट एंगल कहलाता है। और स्ट्रेट एंगल हमारा कितने डिग्री का होता है, वन हंड्रेड एटी डिग्री का। तो इधर भी वन एट्टी का बन रहा है और इधर भी वन एट्टी का बन रहा है। कभी भी सीधी लाइन पे जब एंगल बनता है ना तो वन एट्टी का ही बनता है, इसीलिए उसको स्ट्रेट एंगल कहा जाता है। तो यहाँ पर आपको मेजरमेंट लेने की भी जरूरत नहीं, प्रोटेक्टर का यूज़ ही नहीं करना है कभी भी अगर आपके पास वॉच आए तो। सिंपल आप बस यहाँ पर आवर हैंड और मिनट वाले हैंड को देख कर ही पता चला सकते हो अपने दिमाग में कि वहाँ पर कितने डिग्री का एंगल बन रहा है। थर्टी वाला बस दिमाग में याद रखना, ठीक है। तो आई होप आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है उसे भी हम इसी तरीके से सॉल्व करना सिखाएंगे आपको। Thank you for watching.